वापसी पर स्वागत है, अंतरिक्ष के प्रतियुद साही, अपने दिमाग को अंतरिक्ष के कुछ चोकाने वाले तत्यों से उड़ाने के लिए तैयार हो जाएए, कमर कस लीजिये क्योंकि हम एक अविश्वस्निय ब्रमांड ये यात्रा शुरू करने वाले हैं, फैक्ट नमबर वन, क्या आप जानते हैं कि ब्रमांड में सितारों की संख्या प्रित्वी के सभी समुद्ध ततो पर रेट के कनों की तुलना में अधिक है, हमारे ब्रमांड में कम से कम 77 सितारे हैं, 7 के बाद 23 शून्य है, फैक्ट नमबर टू, हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुकी पृत्वी पर नहीं बलकी मंगल ग्रेपर है ओलंपस मौन्स, जो 13.6 मील, 22 किलोमेटर, की उचाई पर खड़ा है, मांट एवरेस्ट को एक छोटी चीटी की पहारी जैसा दिखता है फैक्ट नमबर फ्री, यदि आप एक न्यूट्रॉन तारे की सतह पर जीवित रह सकते हैं, तो आप एक मनमौजी गुरुत्वा कर्शन बल का अनुभव करेंगे वास्तव में, एक चम्मच न्यूट्रॉन तारे की सामगरी का वजन यहां पृत्वी पर एक पहार जितना होगा फैक्ट नमबर फॉर, हमारी मिलकी वे आकाश गंगा लगभग 13.6 बिलियन वर्ष पुरानी होने का अनुमान है इसका मतलब है कि यह हमारी पृत्वी, डायनसौ और यहां तक की आपके दादा दादी से भी पुरानी है फैक्ट नमबर फाइब, ब्लेक होल ब्रमान्डिय वेक्यूम प्लीनर नहीं है, जो अपने आस पास की हर चीज को चूसते है वास्तव में, वे काफी गंदा खाने वाले हो सकते हैं जब कोई तारा ब्लेक होल के बहुत करीब आ जाता है, तो वे एक लंबी, पतली धारा में फैल जाता है गैस का एक, स्पेगेटिफिकेशन, कहा जाता है, बॉन एपेटीद इसलिए, यदि आप प्रकाश की गती से एक अंतरिक्ष सहसिक कार्य पर गए और प्रित्वी पर वापस आए, तो आप अपने आपको अपने दोस्तों से छोटा पा सकते हैं कौन पीछे रह गया पैक्ट नमबर सेवन, अंतरिक्ष पूरी तरह से शांत नहीं है, वास्तव में, यहुन, ध्वन्यों, से भरा है जो हमारे कानों को सुनाई नहीं देती है वैग्यानिकों ने इन संकेतों को ध्वनी तरंगों में परिवर्तित कर दिया है, जिससे हमें ब्रमान की भयानक और सुन्दर धुने मिल रही है यदि आप देखे जा सकने वाले ब्रमान के सभी तारों को एक प्रती सेकन की दर से गिनें, तो इसे समाप्त करने में आपको 2000 वर्ष से अधिक का समय लगेगा बेहतर होगा की आरम करें फैक्ट नमबर 9, अंतरिक्ष खाली नहीं है बलकि अद्रिश्य डार्क मेटर और डार्क एनरजी से भरा है, जो ब्रमान के कुल द्रव्यमान उर्जा का लगबग 95% हिस्सा है हम अभी भी इन डार्क फोस के रहस्यों को जानने की कोशिश कर रहे है फैक्ट नमबर 10, अपोलो मून मिशन ने कुछ दिर्चस्ट कलाकृतियों को पीछे छोड़ दिया ऐसा ही एक आर्टिफेक्ट एक रेट्रो रिफ्लेक्ट है, एक ऐसा उपकरन जो प्रकाश को उसके स्रोट पर वापस दर्शाता है इसलिए यदि आपके पास एक शक्तिशाली लेज़ है और इसे चंद्रमा पर लक्षित करता है तो आप वास्तव में इन रिफ्लेक्टरों से प्रकाश को उच्छाल सकता है और हमारे चंद्र परोसी की दूरी को माप सकता है और ये लो, दोस्तों, दस आश्चरे जनक अंतरिक्ष तथ्य जो निश्चित रूप से आपको आश्चरे चिकित कर देंगे और अधिक लोकिक ज्यान के भूखे होंगे लेकिन याद रखे, ब्रमान एक विशाल और रहस्यमय जगह है, बस खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रहा है इसलिए अपनी आँखे आस्मान की ओर रखे और कभी भी ये सोचना बंद न करे कि इसमें और कौन-कौन से दिमाग गुमा देने वाले रहस्या है अंतरिक्ष के माध्यम से इस अविश्वसनिय यात्रा में शामिल होने के लिए धन्यवाद इस वीडियो को अपने साथी अंतरिक्ष उत्साही लोगों के साथ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूले अगली बार तक, सितारों तक पहुंसते रहें माइन ब्लोइंग स्पेस फेक्ट्स पार टू जल्दी फेक्ट फ्रेंजी पर आ रहा है